Nokia ने अपने दो फीचर फोन Nokia 125 और Nokia 150 को लॉंच कर दिया है ये दोनों ही फीचर फोन 2.4 इंच के डिस्प्ले और लॉंग लास्टिंग बाटरी के साथ आते हैं साथ ही इसका डिजाइन भी काफी अट्राक्टिव दिया गया है Nokia 125 की फीचर की बात करें तो इसको दो कलर ओप्शन चार कोल ब्लाक और पाउडर वाइट में लॉंच किया गया है इसकी कीमत लगबग 1800 रुपे रखी गई है फोन की फीचर की बात करें तो इसमें 2.4 इंच का QVGA डिस्प्ले दिया गया है इसे पार देने के लिए 1020 mAh की बाटरी मिलती है फोन ट्रडिशनल T9 की पाड के साथ आता है ये सीरीज 30 प्लस उपरेटिंग सिस्टम पर रन करता है इसमें मीडिया टेग का प्रोसेसर 4 MB RAM प्लस 4 MB स्टोरिज के साथ आता है इसके बाग में VGA कामरा LED Flash के साथ मौझूद है अब Nokia 150 के फीचर की बात करें तो ये तीन कलर ओप्शन्स रेड, साइन और ब्लाक में आता है इसकी कीमत लगबग 2100 रुपे रखी गई है इसमें भी 2.4 इंच का QVGA स्क्रीन मिलता है इसे भी पार देने के लिए 1020 mAh की बाटरी दी गई है फोन ट्रेडिशनल T9 की पाड के साथ आता है ये भी सीरीज 30 प्लस उपरेटिंग सिस्टम पर रन करता है इसमें भी MediaTek का प्रोसेसर 4 MB RAM प्लस 4 MB स्टोरिज मिलता है इसके बाक में VGA कैमरा LED Flash के साथ दिया गया है इसकी मेमरी को expandable Micro SD Card के जरीए 32 GB तक expand किया जा सकता है फोन में MP3 प्लेयर जैसे features भी दिये गए है